तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट होगा ओनली 4.2 लाख, यानी कि चार लाख बीस हजार रुपया आप इन्वेस्ट करोगे और आपका चार लाख बीस हजार रुपया बन जाएगा एक करोड़ रुपया। दोस्तों, अगर आप शेयर बाजार में ऐसी जगह अपने पैसों को इन्वेस्ट करना चाहते हो जिस इन्वेस्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा लो रिस्क रहे, जिस इन्वेस्टमेंट में आपको ज़्यादा दिमाग लगाना ना पड़े, जिस इन्वेस्टमेंट में आपको काफ़ी पीसफुली रिटर्न मिल जाए, यानी कि काफ़ी शांति से रिटर्न मिल जाए, और जिस इन्वेस्टमेंट में आपको ज़्यादा शेयर मार्केट में एक्टिव रहना ना पड़े, यानी कि आप जॉब में बिजी रहते हो, बिजनेस में बिजी रहते हो और आप शेयर मार्केट में ज़्यादा समय भी नहीं दोगे, फिर भी उस इन्वेस्टमेंट के थ्रू से आप करोड़ों का वेल्थ बना सकते हो। ठीक है, तो अगर आप भी इस टाइप का इन्वेस्टमेंट की तलाश कर रहे थे ना, तो लिटरली आज आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग एसबीआई का एक ऐसा स्कीम को स्टडी करेंगे ना, जिस स्कीम में अगर महीने का सिर्फ दस हज़ार भी इन्वेस्ट किया जाए ना, तो दस हज़ार महीने का इन्वेस्ट करके वहाँ से करोड़ों का वेल्थ बनाया जा सकता है। अब आप में से कुछ लोग ये बोलेगा कि आकाश भाई मैं महीने का दस हज़ार रुपया इन्वेस्ट नहीं कर सकता, दस हज़ार नहीं कर सकते, पाँच हज़ार तो कर सकते हो। पाँच हज़ार भी महीने का इन्वेस्ट करके वहाँ से करोड़ों का रिटर्न बनाया जा सकता है। पाँच हज़ार नहीं दे पाओगे, अगर हज़ार रुपया भी इन्वेस्ट किया जाए ना, तो एक हज़ार भी इन्वेस्ट करके वहाँ से करोड़ों का रिटर्न बनाया जा सकता है। और सिर्फ बोलूँगा नहीं, इस वीडियो में लाइव करके भी दिखाऊंगा कि कैसे एक हज़ार रुपया इन्वेस्ट करके एसबीआई का स्कीम में करोड़ों का वेल्थ बनाया जा सकता है। ठीक है, तो इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ नॉलेज भी मिल सकता है, तो इसीलिए वीडियो को एंड तक देखना। लेकिन आगे बढ़ने से पहले डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मैं तो कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ, इसीलिए शेयर बाजार में आप कहीं भी पैसा इन्वेस्ट करो तो आप अपने एडवाइजर से पूछ कर ही पैसा लगाना। ठीक है, ये वीडियो सिर्फ एडुकेशन और इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो है। चलिए करते हैं इस नॉलेजेबल वीडियो की शुरुआत। अब पहले आपको निफ्टी फिफ्टी को समझना पड़ेगा। अब आप में से कुछ लोग ये बोलेगा कि आकाश भाई आप तो एसबीआई का स्कीम बताने वाले थे ना, निफ्टी फिफ्टी कहाँ से टपक गया? तो भैया टपका नहीं है, टपकाया गया है। निफ्टी फिफ्टी का मतलब ये होता है कि टॉप फिफ्टी कंपनी, यानी कि हमारे देश का जो टॉप पचास बड़ी बड़ी कंपनी है, वो टॉप पचास बड़ी बड़ी कंपनियों को मिलाकर जिस इंडेक्स को बनाया गया है उसी इंडेक्स को बोला जाता है निफ्टी फिफ्टी। ओके, समझ गए। अब निफ्टी फिफ्टी का एक क्राइटेरिया होता है, यानी कि निफ्टी फिफ्टी में अगर किसी कंपनी को रहना है ना, तो उसको काफ़ी सारा क्राइटेरिया को फुलफिल करना होता है, यानी कि छः से सात नियम होता है, नियम बनाया गया है। अगर कोई कंपनी को निफ्टी फिफ्टी में रहना है तो वो छः से सात नियम को वो कंपनी मानेगी, तभी उस कंपनी को निफ्टी फिफ्टी में रखा जाएगा। नहीं तो क्या होगा कि हर छः महीने के बाद बाद निफ्टी फिफ्टी का रीबैलेंसिंग होता है। यानी कि मान लेते हैं अभी निफ्टी फिफ्टी में जो पचास कंपनी है, उस पचास कंपनी को फिर से छः महीना के बाद रीबैलेंसिंग किया जाएगा और रीबैलेंसिंग में देखा जाएगा वो पचासों कंपनी को कि क्या वो पचास में से पचास कंपनी वो छः से सात नियम को मान रही है कि नहीं। अगर मान लेते हैं जो भी पचास कंपनी है निफ्टी फिफ्टी में, one two three four forty nine fifty, अगर मान लेते हैं उस पचास कंपनी में से, मान लेते हैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि कोई एक कंपनी है जो कंपनी ये छः से सात नियम को नहीं मान रही है, तो क्या किया जाएगा, अगर वो छः से सात क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करेगी ना उस कंपनी, वो कंपनी, तो उस कंपनी को कान पकड़ के बाहर कर दिया जाएगा और उस कंपनी के जगह जो इक्यावन नंबर पे कंपनी रहेगी ना, उस इक्यावन नंबर की कंपनी को घुसा दिया जाएगा। कहने का मतलब ये है कि निफ्टी फिफ्टी का हर छः महीने के बाद बाद रीबैलेंसिंग होता है। इसको क्यों किया जाता है? क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में अगर किसी कंपनी को रहना है तो उसको रहने के लिए छः से सात नियम बनाया है, तो वो छः से सात अगर कोई कंपनी नियम नहीं मानेगी तो निफ्टी फिफ्टी से उस कंपनी को बाहर निकाल दिया जाएगा और इक्यावन नंबर पे जो, जो कंपनी रहेगी उस कंपनी को घुसा दिया जाएगा। ठीक है, हर छः महीने के बाद बाद ये कारनामा चलता चलता रहता है। तो इससे आपको क्या समझ में आया? ये जो मैंने पूरा कहानी बताया निफ्टी फिफ्टी का रीबैलेंसिंग के बारे में, इससे आपको क्या समझ में आया कि ये जो निफ्टी फिफ्टी है, ये निफ्टी फिफ्टी कभी भी जीरो नहीं हो सकता है। निफ्टी फिफ्टी कभी भी डूब नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में जो भी पचास कंपनी है, अगर उस पचास कंपनी में से कोई कंपनी फ्रॉड निकल जाती है, कोई कंपनी में स्कैम हो जाता है, कोई कंपनी प्रॉफिट नहीं करती है, कोई कंपनी बर्बाद हो जाती है, तो उस कंपनी को बाहर निकाल दिया जाता है और जो इक्यावन नंबर पे कंपनी रहेगी उस कंपनी को घुसा दिया जाता है। येस बैंक के साथ क्या हुआ, वोडाफोन आइडिया के साथ क्या हुआ, ये सब भी तो एक समय निफ्टी फिफ्टी का पार्ट हुआ करता था। उसके बाद वो कंपनी डूब गया, वो सारा कंप डूबा नहीं है, मतलब डूबने के जैसा ही है, तो उसको निफ्टी फिफ्टी से कान पकड़ के बाहर कर दिया गया। ठीक है, तो ये कहानी से आपको इतना तो पता चल गया, विश्वास हो गया कि भैया निफ्टी फिफ्टी कभी भी जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि वहां पे वैसा ही कंपनी को जगह मिलती है जो कंपनी टॉप परफॉर्मिंग कंपनी हो। इसलिए तो अगर आप देखोगे निफ्टी फिफ्टी का परफॉर्मेंस, अगर आप यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी को देखोगे तो भैया लेफ्ट से लेकर राइट तक ऊपर ही गया है। ठीक है, नो डाउट यहाँ पे काफी बार करेक्शन भी आया है, 2008 में करेक्शन आया, 2020 में कोविड आया तो करेक्शन आया, लेकिन फिर भी अगर आप निफ्टी फिफ्टी का ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखोगे तो लेफ्ट से लेकर राइट तक ऊपर ही गया है। मैंने बोला था ना निफ्टी फिफ्टी कभी भी जीरो नहीं हो सकता है। ठीक है, और ये जो निफ्टी फिफ्टी है ये सिर्फ हमारा शेयर मार्केट नहीं है। बहुत लोगों को लगता है कि निफ्टी फिफ्टी हमारा शेयर मार्केट है। निफ्टी फिफ्टी सिर्फ हमारा शेयर मार्केट नहीं है। ये जो निफ्टी फिफ्टी है ये हमारे देश का जीडीपी है। ये जो निफ्टी फिफ्टी है ना ये हमारे देश का इकोनॉमी है। ये जो निफ्टी फिफ्टी है ना ये हमारे देश का टॉप कंपनीज है। ठीक है, ये निफ्टी फिफ्टी को आप हल्के में मत लेना। ये जो निफ्टी फिफ्टी है ये हमारे देश का ग्रोथ है। ठीक है, तो अगर आपको लगता है कि हमारे देश का शेयर मार्केट बढ़ेगा, अगर आपको लगता है हमारे देश का जीडीपी बढ़ेगा, अगर आपको लगता है हमारे देश का इकोनॉमी बढ़ेगा, अगर आपको लगता है हमारे देश का टॉप कंपनी का साइज बढ़ेगा, अगर आपको लगता है हमारे देश का ग्रोथ होगा ना, तो फिर आप निफ्टी फिफ्टी में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने बोला ना कि आपका पैसा जीरो होने के चांसेस काफ़ी कम रहता है। ओके, और ये जो निफ्टी फिफ्टी है वो पास्ट का हिस्ट्री बता रहा हूँ। पास्ट में अगर आप लॉन्ग टाइम में देखोगे तो पंद्रह का सी ए जी आर रिटर्न दिया है, यानी कि हर साल पंद्रह परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न दिया है अगर आप पास्ट का कैलकुलेट करोगे तो, ठीक है। अब पास्ट में पंद्रह परसेंट दिया है, अब आने वाले समय में कैसा देगा क्या देगा वो तो आने वाले समय में पता चलेगा, लेकिन पास्ट के हिसाब से हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि आने वाले समय में भी हमें पंद्रह सोलह परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न मिल जाए। और अगर हम निफ्टी फिफ्टी में पैसा इन्वेस्ट करते हैं और हमें अगर पंद्रह परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न मिलता है ना, तो पंद्रह परसेंट से करोड़ों का वेल्थ बनाया जा सकता है। देखना चाहोगे? देखना चाहोगे तो नीचे कमेंट करके बत-, बताओ कि वीडियो अब तक आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर देना। चलिए आप थोड़ा सी ए जी आर कैलकुलेट कर लेते हैं कि अगर हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है, अगर हम निफ्टी फिफ्टी में पैसा लगाते हैं तो कितना दिन में हम लोग करोड़पति बन जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एस आई पी कैलकुलेटर को ओपन कर दिया है। अब अगर हम, हम लोग हर महीना महीने का दस हज़ार इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, एक हज़ार का भी बताऊंगा, टेंशन नहीं है। अगर आप दस हज़ार नहीं इन्वेस्ट कर सकते, एक हज़ार कर सकते हो, वो भी बताऊंगा, टेंशन नहीं है, ठीक है। तो अगर हर महीना दस हज़ार रुपया निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्ट किया जाए और पंद्रह परसेंट का रिटर्न जो पास्ट में मिला है वही पंद्रह परसेंट का ही रिटर्न पकड़ लेते हैं, और अगर बीस सालों तक उस इन्वेस्टमेंट को किया जाए, यानी कि दस हज़ार रुपया बीस सालों तक इन्वेस्टमेंट किया जाए निफ्टी फिफ्टी में और उस पर अगर पंद्रह परसेंट का हमें रिटर्न मिल जाता है, तो उसके बाद देखिए जी कारनामा क्या होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग हमने इन्वेस्ट किया टोटल अमाउंट इन्वेस्टमेंट चौबीस लाख, यानी कि अगर आप हर महीना दस हज़ार करके इन्वेस्ट करोगे तो बीस सालों में आपने टोटल इन्वेस्ट करोगे चौबीस लाख रुपया, और आपका चौबीस लाख रुपया बीस साल के बाद कितना बन जाएगा, एक करोड़ रुपया, ठीक है। अब ये तो मैंने दस हज़ार का एग्जांपल दिया। अब कुछ लोग ये भी है जो लोग पाँच हज़ार करके अगर इन्वेस्ट करेगा तो यहाँ पे मैं दस की जगह पाँच कर देता हूँ, ठीक है, दस की जगह यहाँ पे मैं पाँच हज़ार कर देता हूँ। अगर हर महीना पाँच हज़ार करके निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्ट किया जाए और पंद्रह परसेंट का ही हमें सी ए जी आर रिटर्न मिले, अब पाँच हज़ार अगर अमाउंट कम कम हो जाएगा तो भैया यहाँ पे सा, साल बढ़ाना पड़ेगा ना, बीस साल की जगह यहाँ पे पच्चीस देना पड़ेगा क्योंकि पैसा हम लोग कम दे रहे हैं। तो पाँच हज़ार रुपया अगर हर महीना निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्ट किया जाए और उस पर अगर पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाता है और पच्चीस सालों तक इस इन्वेस्टमेंट को किया जाए, उसके बाद देखो जी रिजल्ट क्या आता है। ये देखो जी, हम लोग इन्वेस्ट करेंगे टोटल पंद्रह लाख रुपया, हर महीना पाँच हज़ार पाँच हज़ार इन्वेस्ट करेंगे तो बीस सालों में हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा पंद्रह लाख रुपया, और पंद्रह लाख के ऊपर हमारा पैसा कितना बन जाएगा, एक करोड़ बीस लाख रुपया बन जाएगा, ठीक है। यही होता है एस आई पी का पावर, निफ्टी फिफ्टी का पावर। अच्छा, अब कुछ लोग बोलेगा सर मैं, मैं एक हज़ार ही इन्वेस्ट कर सकता हूँ, तो चलो जी एक हज़ार को भी देख लेते हैं कि एक हज़ार अगर इन्वेस्ट करते हैं तो कितना दिन में हम लोग करोड़ों का वेल्थ बना सकते हैं। तो एक हज़ार अगर अमाउंट कमा दोगे तो भैया यहाँ पे साल बढ़ाना ही पड़ेगा, ठीक है। पैसा अगर कम इन्वेस्ट करोगे और ज़्यादा वेल्थ भी कमाना है तो आपको साल बढ़ाना पड़ेगा, ज़्यादा टाइम तक आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे पच्चीस नहीं बल्कि थर्टी फाइव ईयर्स करना पड़ेगा। अगर हज़ार हज़ार करके इन्वेस्ट करते हो और थर्टी फाइव ईयर्स तक इन्वेस्ट करते रहते हो और उस पर पंद्रह परसेंट का रिटर्न आ जाता है तो कैलकुलेट करते हैं, चलो जी तो 35 इयर्स तक अगर आप एक एक हज़ार रुपया हर महीना इन्वेस्ट करोगे तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट होगा ओनली 4.2 लाख, यानी कि चार लाख बीस हज़ार रुपया आप इन्वेस्ट करोगे और आपका चार लाख बीस हज़ार रुपया बन जाएगा एक करोड़ रुपया, ठीक है ना। अजीब लग रहा है ना, लेकिन भैया इसमें अजीब वाली कोई बात नहीं है, ये कंपाउंडिंग होता है, यानी कि जो भी आप पैसा इन्वेस्ट करते हो वो पैसा आपका कंपाउंड होता रहता है और कंपाउंडिंग दुनिया का आठवां सबसे बड़ा अजूबा है, ठीक है। तो ये होता है चार लाख से एक करोड़ रुपया का कहानी। अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि ठीक है आकाश भाई, हमने ये समझ लिया कि निफ्टी फिफ्टी क्या होता है, हमने समझ लिया, SIP का पावर क्या होता है हमने समझ लिया, अब इसमें कैसे इन्वेस्ट किया जाता है बताता हूँ। देखिए ये जो निफ्टी फिफ्टी है ना, अगर निफ्टी फिफ्टी में पैसा आपको इन्वेस्ट करना है तो निफ्टी फिफ्टी में आप डायरेक्ट अपने पैसों को इन्वेस्ट नहीं कर सकते। अगर निफ्टी फिफ्टी में पैसा इन्वेस्ट करना है तो हम डायरेक्ट निफ्टी फिफ्टी में पैसा नहीं लगा सकते। अगर पैसा लगाना है निफ्टी फिफ्टी में तो हमें इनडायरेक्टली पैसा इन्वेस्ट करना होगा, यानी कि हमें किसी इंडेक्स फंड के थ्रू से निफ्टी फिफ्टी में पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम लोग इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा पैसा इनडायरेक्टली निफ्टी फिफ्टी में लग जाएगा, ठीक है। मुझे पता है आपको थोड़ा कंफ्यूजन आ रहा होगा, तो चलिए अब मैं आप लोगों को लाइव दिखाता हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल के थ्रू से निफ्टी फिफ्टी में अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। उससे पहले अगर आपको वीडियो अब तक अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना, प्यारा सा कमेंट कर देना, ओके। तो यहाँ पे मैंने अपना डीमेट अकाउंट को ओपन कर लिया है। अब देखिए, अगर आपको SIP इन्वेस्टमेंट करना है या फिर शेयर बाजार में पैसा लगाना है तो आपके पास एक अच्छा डीमेट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी। तो जिस ब्रोकर को मैं खुद यूज़ करता हूँ उस ब्रोकर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वो हमारा एफिलिएट लिंक है, तो वहाँ से आप बिल्कुल फ्री में एंजल वन में अपना डीमेट अकाउंट को बनवा सकते हो, ठीक है। जैसे ही आपका डीमेट अकाउंट बन जाएगा तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, ओके। अब अगर आपको निफ्टी फिफ्टी में पैसा डालना है तो यहाँ पे सबसे पहले म्यूचुअल फंड का जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च वाला जो ऑप्शन है ना, यहाँ पे आपको क्लिक करके सर्च करना है Nifty index fund. Index fund क्यों? क्योंकि मैंने आपको बोला कि निफ्टी फिफ्टी में हम डायरेक्ट पैसा नहीं लगा सकते, तो अगर पैसा लगाना है तो हमें किसी इंडेक्स फंड के थ्रू से ही लगाना होगा। तो निफ्टी इंडेक्स फंड सर्च करोगे, उसके बाद यहाँ पे एमएफ लिखा हुआ है ना, यानी कि म्यूचुअल फंड, इसमें क्लिक कर देना है। जैसे ही आप निफ्टी इंडेक्स फंड सर्च करोगे तो ये देखो जी काफ़ी सारा कंपनी आ गया है जिन कंपनी ने निफ्टी फिफ्टी में पैसा लगाया है। अगर हम इन कंपनी में यानी कि इन इंडेक्स फंड में पैसा लगाएंगे तो हमारा पैसा इनडायरेक्टली निफ्टी फिफ्टी में चला जाएगा। क्लियर है बात? यहाँ पे देखो मोतीलाल मोतीलाल ओसवाल है, आदित्य बिरला है, निप्पॉन है, ठीक है ना, यूटीआई है, तो काफ़ी सारा इंडेक्स फंड आ गया है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो जो कंपनी यहाँ पे आया है, जो कंपनी चाहो आप उस कंपनी को सिलेक्ट कर सकते हो। मैं जनरली एसबीआई पर ज़्यादा विश्वास करता हूँ, तो मैं यहाँ पे सिंपली सर्च कर, कर लेता हूँ SBI Nifty index fund, ठीक है। अब ये मेरा पर्सनल चॉइस है, आपका जो चॉइस होगा, जो कंपनी पे आप ज़्यादा विश्वास करते हो उस कंपनी का नाम पहले डाल दोगे, इंडेक्स फंड सर्च करोगे तो आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने S B I निफ्टी इंडेक्स फंड सर्च किया, ये देखो जी दूसरा नंबर पर वाला जो है ना वो आ गया। ये एसबीआई इंडेक्स फंड वही है जो हमारा निफ्टी 50 है ना, वही निफ्टी 50 में एसबीआई इंडेक्स फंड ने पैसा लगाया है। अगर आप इस फंड में इन्वेस्ट करोगे तो निफ्टी 50 में आपका पैसा इनडायरेक्टली चला जाएगा। ओके, अब यहाँ पे आप रिटर्न देखो, तीन साल में पंद्रह परसेंट का रिटर्न दिया है, पाँच सालों का देखते हैं अट्ठारह परसेंट का रिटर्न दिया है, एक सालों का देखते हैं अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि हम लोग बात करते हैं पंद्रह परसेंट का रिटर्न का। तो यहाँ पे आप देखो एक सालों में अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न दिया है। नो डाउट अभी बुल रन चल रहा है तो ये अलग बात है। ओके, अब अगर आपको इस फंड में पैसा लगाना है, इस फंड का आप थोड़ा बहुत डिटेल भी देख सकते हो। नीचे अगर आप जाओगे अदर इन्फॉर्मेशन में तो यहाँ पे एयूएम देख सकते हो, लगभग आठ हज़ार करोड़ रुपया इस फंड में लोगों ने इन्वेस्ट किया है। आठ हज़ार करोड़ रुपया इस ये जो फंड है ये मैनेज कर रहा है, लोगों का पैसा है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखो फंड का एज है ग्यारह साल पुराना ये फंड है, एग्जिट लोड 0.2 परसेंट है, ठीक है। अब अगर निफ्टी फिफ्टी में यानी कि इस फंड में अगर आपको पैसा लगाना है तो यहाँ पे इन्वेस्ट नाउ वाला जो ऑप्शन है इसमें क्लिक कर देना है। उसके बाद इस फंड में आप दो तरीके से पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, समझना ध्यान से, दो तरीके से। पहला मंथली इन्वेस्टमेंट, यानी कि आप हर महीना, मैंने जैसे आपको बताया था, हर महीना आप दस हज़ार, पाँच हज़ार, एक हज़ार, पाँच सौ जो आपका मन हर महीना इन्वेस्ट कर सकते हो। हर महीना इन्वेस्ट करना है तो SIP का जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है। और अगर आपके पास इकट्ठा पैसा है, यानी कि एग्जांपल दे रहा हूँ एक लाख, दो लाख, पाँच लाख जो भी है, और आप उस इकट्ठा पैसा को इन्वेस्ट करना चाहते हो शेयर बाजार में या फिर निफ्टी फिफ्टी में, तो इकट्ठा पैसा इन्वेस्ट करने के लिए यहाँ पे वन टाइम का जो ऑप्शन है यहाँ पे वन टाइम पे क्लिक करके अमाउंट आपको डाल देना है, पेमेंट कर दोगे तो आपका पैसा इनडायरेक्टली चला जाएगा निफ्टी फिफ्टी में, ठीक है। तो इकट्ठा पैसा इन्वेस्ट करना है तो वन टाइम वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, और SIP करना है यानी कि हर महीना इन्वेस्ट करना है तो SIP वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इन्वेस्टमेंट शुरू करोगे तो हर महीना आपके अकाउंट से पैसा कट के इस फंड में आ जाएगा, यानी कि निफ्टी फिफ्टी में आपका पैसा लग जाएगा, ठीक है। तो यही सिंपल तरीके से आप निफ्टी फिफ्टी में अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन हाँ, फिर से आप लोगों को डिस्क्लेमर दूंगा कि ये वीडियो एडुकेशनल पर्पस के लिए था। अगर आपको लगता है कि हाँ भाई निफ्टी फिफ्टी कभी भी जीरो नहीं हो सकता है तो आप अपने एडवाइजर से पूछ पूछ कर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये वीडियो कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं था। वैसे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, प्यारा सा कॉमेंट कर देना, और शेयर बाजार को फ्री में बेसिक से लेकर एडवांस तक सीखना है तो यहाँ पे क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो। Thank you so much.